स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। प्लम्बर ट्रेड Theory के जो सीबीटी एग्जामिनेशन की क्वेश्चंस हमने आपके लिए यहाँ पे स्टार्ट की है, आज उस सीरीज़ में हम लोग करेंगे पार्ट थ्री। इसके पहले के दो पार्ट्स अगर आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमने सभी तरह की ज़रूरी प्लेलिस्ट आपको दे दी है। प्लम्बर Theory के सारे जो सब्जेक्ट्स हैं ट्रेड Theory के अलावा उनकी भी आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से आप जाके उनकी अच्छी स्टडी ज़रूर कीजिएगा। ये सिर्फ आपके क्वेश्चन आंसर सेशन नहीं होंगे, यहाँ पे हमने क्लासेस नाम इसीलिए दिया है, क्वेश्चंस और आंसर्स के साथ साथ हम लोग उसे थोड़ा सा ब्रीफ में डिस्कस भी करेंगे, जिससे आपको ना सिर्फ ये क्वेश्चंस पता चलें, इनके अलावा भी बाकी आपको नॉलेज यहाँ पे गेन हो एंड आप बाकी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम यहाँ पे पास कर पाएँ। एंड ITI online exam के लिए तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस इतने इंपॉर्टेंट हैं, इनके बाहर से कभी कुछ पूछे नहीं जाते, क्योंकि निमी भारत स्किल की क्वेश्चन बैंक से लिए गए प्रश्न हैं सभी। तो चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा। साथ में प्लीज़ हमारे मोटिवेशन के लिए वीडियो को लाइक ज़्यादा से ज़्यादा कीजिएगा, क्योंकि आपका लाइक he video को बाकी लोगों तक भी पहुँचा सकता है। तो क्वेश्चन नंबर 51 से स्टार्ट करेंगे एंड 75 तक यहाँ पे हम लोग करेंगे इस सीरीज में। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 51 है, what the name of nut. इस नट का आपको नाम बताना है कि किस तरह का नट है ये, ठीक है। नट और बोल्ट पिछले क्लास में हमने डिस्कस किया था। बोल्ट वो होता है जिसमें एक्सटर्नल थ्रेड्स होती हैं एंड नट वो पार्ट होता है जिसमें इंटरनल थ्रेड होती हैं। कई बार आप लोग इस वाले पोर्शन को बोल्ट बोल देते हैं एंड दूसरे वाले को नट बोल देते हैं, तो ये गलत है यहाँ पे। अब ये जो नट है ना, ये आपका लॉकिंग नट है एक तरह का। क्या है? लॉकिंग नट है। ये सारे यहाँ पे लॉकिंग नट के नाम दिए गए हैं, जो क्या करते हैं, लॉकिंग के काम आते हैं, लॉकिंग वाले ऑपरेशन में काम आते हैं। ये है आपका सॉन नट। इसमें क्या होता है, देखिए एक स्लॉट बना हुआ है, या यहाँ पे आपका एक क्या होता है, ग्रुप बना होता है जिसमें एक स्क्रू लग जाता है एंड ये नट क्या हो जाता है, फिर अपनी पोजीशन पे लॉक हो जाता है, फिर ये आसानी से खुद से वाइब्रेशन से ये लूज नहीं हो सकता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका सान नट। अब अगर यहाँ बात करें कैसल नट और स्लॉटेड हेक्स नट की, ये आपका स्लॉटेड हेक्स नट होता है या स्लॉटेड नट भी बोलते हैं। इसमें नट में ही देखिए स्लॉट्स कटे होते हैं, इसमें कोई पिन डाल के इसे क्या करते हैं, लॉक कर देते हैं। उसी जगह अगर आप कैसल नट देखेंगे तो कैसल नट में क्या होता है, बोल्ट पूरा होता है, बोल्ट के ऊपर अलग से अरेंजमेंट स्लॉट का बनाया होता है, यही थोड़ा सा डिफरेंस होता है। इसमें क्या होता है, इसी बोल्ट में स्लॉट्स काट दिए गए, ठीक है, इसमें ऊपर अलग से स्लॉट्स बनाए जाते हैं। इसे हम लोग कैसल नट कहते हैं, इसे हम लोग स्लॉटेड नट कहते हैं, जो यहाँ पे बाकी ऑप्शंस आपके दिए गए हैं। तो ये भी आपके कभी कभी ये ड्राइंग के क्वेश्चन में पूछा जाता है, इसका फिगर देके कि ये किस तरह का नट है, इसलिए हमने यहाँ पे इसका डिस्कशन भी कर दिया है। अगला क्वेश्चन बावन नंबर है, which nuts are used to protect thread at the bolt end from damage. कौन सा नट हम बोल्ट के एंड पे थ्रेड को डैमेज होने से बचाने के लिए करते हैं? विंग नट, तो विंग नट तो आपका हेक्सा फ्रेम वगैरह में यूज होता है, जहां आप आसानी से उसे लूज या टाइट कर सकें। राउंड नट, स्लॉटेड नट या डोम्ड कैप नट। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका है डोम्ड कैप नट। इसमें क्या होता है, इस तरह का एक कैप बना होता है ऊपर। अब इसको आपने जिस भी बोल्ट में टाइट किया, यहाँ पे क्या हुआ, थ्रेड अब इस वाले कैप से प्रोटेक्टेड है, ठीक है। तो थ्रेड क्या होगा आपका, डैमेज नहीं होगा। इसके ऊपर कोई चीज़ गिरता है या कुछ होता है तो थ्रेड आपका डैमेज नहीं होगा, जिससे दोबारा इस बोल्ट को खोलने में, नट को खोलने में आसानी रहेगी।
अगला क्वेश्चन है 53 number, what the name of riveted joint. इस रिवेटेड जॉइंट का आपको नाम बताना है क्या है। अगर आप यहाँ ध्यान से देखेंगे तो एक ये प्लेट्स है आपकी, दूसरी ये प्लेट है, और क्या किया गया, एक सिंगल रिवेट से इन्हें जोड़ दिया गया, ठीक है। तो एक दूसरे के ऊपर है, इसका मतलब यह है लैप जॉइंट, ठीक है। अब कैसा है, क्योंकि यहाँ पे सिंगल रिवेट यूज हुई है तो ये हो गया आपका सिंगल रिवेट लैप जॉइंट। कौन सा हो गया, सिंगल रिवेटेड लैप जॉइंट, क्योंकि एक लाइन रिवेट्स की यूज की गई है एंड यहाँ पे प्लेट सिंगल है। अब अगर यही आपका कुछ इस तरह का जॉइंट होता, ठीक है, कुछ इस तरह का जॉइंट होता ये, ठीक, और यहाँ पे आपकी रिवेट होती तो ये होता सिंगल रिवेटेड ही होता है यहाँ पे, ठीक है, लैप जॉइंट। अब यही अगर यहाँ पे डबल रिवेट लगा दी जाए, एक लाइन और इसकी आ जाए तो डबल रिवेटेड लैप जॉइंट हो जाता। अगला क्वेश्चन है what the use of odd leg caliper. यहाँ पे कह रहा है ऑड लेग कैलिपर का उपयोग क्या है। For scribing arcs and circles, वृत्त और वृत्त चाप को चिन्हित करने के लिए। For making lines parallel to inside and outside edge, अंदरी और बाहरी किनारों के समानांतर लाइन खींचना। For measuring the internal dimension, तो ये तो नहीं कर सकता ये। फॉर मेजरिंग एक्सटर्नल डायमेंशन, इसके लिए इनसाइड कैलिपर आता है, इसके लिए आउटसाइड कैलिपर आता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑड लेग कैलिपर का काम होता है अंदर और बाहरी किनारों के समांतर रेखाएं चिन्हित करना, समांतर रेखाएं खींचने काम आता है। यहाँ पे हम आपको दिखा सकते हैं, देख रहे हैं सीधी सीधी रेखा खींची जा रही है और फैला के फिर सीधी रेखा, फिर सीधी रेखा, इस तरह से आप इससे खींच सकते हैं, ठीक है। ये क्या है आपका ऑड लेग कैलिपर। अगला क्वेश्चन है what the application of inside caliper. Inside caliper का एप्लीकेशन, यहाँ आवेदन मत पढ़िएगा, एप्लीकेशन मतलब होता है यूज, अनुप्रयोग क्या है, ठीक है। तो इनसाइड कैलिपर एक अप्रत्यक्ष मापी औजार है। पहले पार्ट में हमने बताया था आपको इनसाइड कैलिपर, आउटसाइड कैलिपर, ये सब एक अप्रत्यक्ष मापी औजार होते हैं, डायरेक्ट कोई रीडिंग नहीं देते। इनसे मेज़र करके फिर किसी औजार में इनकी नाप लेके, जो प्रत्यक्ष मापी हो लाइक स्केल, वर्नियर कैलिपर्स, फिर आप उनका मेजरमेंट बता सकते हैं। तो इनसाइड कैलिपर जैसा नाम है वैसा इसका काम है, इंटरनल जो मेजरमेंट होते हैं उनके नापने के काम आता है। जैसे मान लीजिए आपका एक पाइप हो, अब हमको इसका डाया नापना हो, इंटरनल डाया, तो उसको हम लोग इनसाइड कैलिपर से मेज़र करेंगे एंड बाद में हम उसको स्केल रख के या किसी चीज़ को रख के देख लेंगे कितना है उसका डाया। यहाँ पे इस तरह देख सकते हैं इसका जो एंड है ऐसे बाहर की तरफ मुड़े होते हैं एंड इसी की मेज़रमेंट हम बाद में लेते हैं। उसी यहाँ जो आउटसाइड कैलिपर होगा वो कुछ इस तरह से अंदर की तरफ उसके किनारे मुड़े होते हैं, जो बाहरी डायमीटर को मेज़र कर सकता है। अगला क्वेश्चन है what the type of hammer. इस हैमर का आपको प्रकार बताना है, कैसा हैमर है ये, सेट हैमर है, प्लेन हैमर है, क्रॉस हैमर है या स्ट्रेट पिन हैमर है। तो ये है आपका सेट हैमर। इसे क्या बोलते हैं, option number A set hammer है आपका, याद कर लीजिएगा आप लोग।
नेक्स्ट है सत्तावन number question, what the inclination angle of chisel to cut mild steel. देखिए चीजल यानी क्या होता है आपका छेनी। अब यहाँ पे अगर कोई माइल्ड स्टील को आप काट रहे हैं तो जो छेनी है उसका एंगल कितना रहेगा, इंक्लिनेशन एंगल कितना रहेगा, वो आपको यहाँ पे बताना है, ठीक है। तो इसका इंक्लिनेशन एंगल होता है आपका 34.5 डिग्री। राइट आंसर क्या है आपका? Option number C 34.5 degree. Next question, what the use of prick punch 30 degree. 30 degree के प्रिक पंच का उपयोग क्या है? तो प्रिक पंच का क्या यूज होता है? प्रिक पंच होते हैं, सेंटर पंच होते हैं, डार्ट पंच होते हैं, सबके अपने अपने यूजेज हैं। तो यहाँ पे प्रिक पंच की अगर बात करें तो प्रिक पंच का क्या यूज है? प्रिक पंच का उपयोग होता है आपका to locate the divider point and scribe circle. ध्यान दीजिए यहाँ पे जो डिवाइडर पॉइंट है, ठीक है, और जो स्क्राइब सर्कल्स हैं आपके, उनका पता लगाने मतलब होता है उसको लोकेट करना। जैसे क्या होता है, मान लीजिए कोई आपके पास ये प्लेट है, इस पे आपने डिवाइडर या स्क्राइबर से जो भी है इस पे आपने क्या किया, कोई चिन्ह लगाया, ठीक है, कोई भी आपने मार्किंग की, मेज़र करके वहाँ पे आपने मार्किंग कर दी। तो प्रिक पंच से क्या करते हैं, उसे हम लोकेट करना मतलब उसे हम क्या करते हैं, पक्का कर देते हैं, जिसे हमें पता रहे हाँ यहाँ पे हमने मार्किंग की थी। तो वही आपका यहाँ पे प्रिक पंच। नेक्स्ट है which punch is use to locate the centre of drill point. Drill point के केंद्र का पता लगाने के लिए किस पंच का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं सेंटर पंच का। किसका यूज़ करते हैं? सेंटर पंच का यूज़ करते हैं। मान लीजिए इस तरह की आपकी प्लेट है, इसमें आपको कोई ड्रिलिंग करनी थी और आपने यहाँ पे मेजरमेंट लेके यहाँ आपने स्क्राइबर से मार्किंग की कि यहाँ पे ड्रिलिंग करनी है, तो यहाँ आप क्या करेंगे, सेंटर पंच से एक, एक टैप मारेंगे यहाँ पे, ठीक है, एक पंच मारेंगे हैमर की सहायता से, एंड फिर यही पॉइंट होगा जहाँ आप ड्रिल बिट रख के फिर ड्रिल करेंगे, ठीक है। तो राइट आंसर क्या है आपका? सेंटर पंच। अगला क्वेश्चन है what the formation on iron and steel caused by moisture and oxidation in atmospheric condition. वायुमंडलीय स्थिति में नमी और ऑक्सीकरण के कारण लोहे और स्टील पर क्या निर्मित होता है? तो ऑक्सीकरण के कारण क्या निर्मित होता है? ऑक्सीकरण के कारण हमेशा आपकी होती है रस्टिंग या जंग लगना जिसे हम कहते हैं। लोहे का ऑक्सीडेशन होता है, एल्यूमिनियम का भी ऑक्सीडेशन हो जाता है, ठीक। ऑक्सीजन एक ऐसी चीज़ है जो इस पर क्रिया करके इसके मेटल का ऑक्साइड बनाती है एंड लोहे का क्षरण होता है, नुकसान होता है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो गया आपका? रस्टिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है what the formation deposited on pipes due to hardness of water. पानी की कठोरता के कारण पाइपों पर जमा होने वाला फॉर्मेशन क्या है? तो पानी की कठोरता के कारण जो पाइपों पे फॉर्मेशन होता है उसे हम लोग कहते हैं स्केलिंग। क्या कहते हैं? स्केलिंग। रस्टिंग क्या हो गया? जंग लगना। पिटिंग होता है ना, ऐसे छोटे छोटे होल्स हो जाते हैं, ठीक है। एंड इरोजन मतलब क्या होता है, कंटिन्यू कहीं इंपैक्ट या कुछ आ रहा है उसकी वजह से इरोजन भी होता है। आगे इस पर हम लोग बात करेंगे।
अगला क्वेश्चन है, what the defect of slow and continuous degradation of metallic surface by chemical reaction. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। रासायनिक अभिक्रिया द्वारा धात्विक सतह के धीमे और निरंतर क्षरण दोष को क्या कहते हैं? कोरोजन यानी जंग, इरोजन यानी कटाव, लैमिनेशन यानी प्रतिबंधी या कॉन्ट्रैक्शन यानी सिकुड़ना या संकुचन। तो रासायनिक अभिक्रिया द्वारा जो निरंतर क्षरण होता है उसे हम लोग कहते हैं जंग। ऑक्सीजन, मॉइस्चर ये सब मिलकर क्रिया करते हैं, ऑक्साइड बनाते हैं, एक लेयर खत्म होती है फिर दूसरी लेयर को ख़त्म करते हैं, फिर तीसरी। इस तरह से लोहा जो है आपने देखा होगा बरसात वगैरह में कैसे लोहा अगर आप बाहर रख देते हैं और बरसात के बाद उसे देखेंगे तो उसकी एक पूरी लेयर निकल जाती है और वो कमज़ोर हो जाता है, ठीक है, तो उसे हम लोग कहते हैं कोरोजन। इस तरह आपने देखा होगा मेटल पार्ट्स पे। अगला क्वेश्चन है, what the wear of metal pipe surface caused by impact of particle suspended in liquid. यहाँ ये कह रहा है कि जो लिक्विड आपका पाइप के अंदर जा रहा है उसमें कुछ पार्टिकल्स भी होते हैं, ठीक है, उनका इम्पैक्ट कंटिन्यू पाइपलाइन की सरफेस पे, दीवार पे, अंदर पे पड़ता रहता है। उसकी वजह से जो धातु पाइप है उनकी सतह में क्या होती है, स्केलिंग हो जाती है, ये तो हार्ड वाटर से होती है, रस्टिंग यानी जंग लग जाते हैं, इरोजन यानी कटाव होता है, लेमिनेशन यानी परतबंदी। तो उन पार्टिकल्स की वजह से जो इम्पैक्ट कंटिन्यू लगता रहता है, आपका इरोजन वाला जो दोष है ना, ये आ जाता है पाइप सरफेस में। किसका दोष आ जाता है? इरोजन का, स्पेशली जो बेंड वगैरह होते हैं जहाँ पे, यहाँ कंटिन्यूअस ज़्यादा इम्पैक्ट आता है, ठीक है, तो इस वजह से यहाँ पे इरोजन ज़्यादा होता है बजाय जो स्ट्रेट लाइन होती है वहाँ से। 64 नंबर क्वेश्चन है, what the localised formation as cavities or pores on stainless steel due to salty water condition. नमकीन पानी की स्थिति के कारण स्टेनलेस स्टील पर कैविटीज या छिद्रों का लोकलाइज्ड फॉर्मेशन क्या है? तो यहाँ पे पूछ रहा है कि लोकलाइज्ड फॉर्मेशन क्या है, किसकी वजह से? जो साल्टी वाटर होता है आपका। स्केलिंग होगी, रस्टिंग होगी, पिटिंग होगी या इरोजन होगा। तो यहाँ पे होती है आपकी पिटिंग। ऐसे ना छोटे छोटे आपको ऐसे छोटे छोटे जो है पिटिंग टाइप के छोटे छोटे गड्ढे मिल जाते हैं, जिसे हम पिटिंग का दोष कहते हैं। कुछ इस तरह से आपने देखी होगी स्टील के पाइप्स या मेटल पाइप्स के ऊपर। 65 नंबर क्वेश्चन है, what the defect on metal plate with discontinuity और flat and thin sub surface separation on its thickness. इसकी मोटाई पर समतलता या सपाट और पतले उपसतह अलगाव के साथ धातु की प्लेट पर क्या दोष है? तो इसे हम लोग कहते हैं लैमिनेशन। क्या कह रहा है ना, कोई मेटल प्लेट है उसके ऊपर डिसकंटिन्यूटी आ गई या फ्लैट और थिन एक सब सरफेस उसके से अलग हो गई, ठीक है, उसकी थिकनेस से क्या हो गई, अलग हो गई। कुछ इस तरह आपको दिखेगा। जैसे आप देखिए ये एक प्लेट है, अब इस पर क्या हुआ, एक सब सरफेस इसकी या तो ऊपर से अलग हो गई या तो एक डिसकंटिन्यूटी होकर ऊपर एक और लेयर यहाँ पे आ गई, इसे हम लोग बोलते हैं लैमिनेशन, ठीक है। क्या बोलते हैं? लैमिनेशन। जैसे किसी चीज़ के ऊपर आप कोई लैमिनेशन कराते हैं, मतलब एक लेयर और चढ़ जाती है, तो वैसे ही आप कह सकते हैं कि ये मेटल में एक डिफेक्ट होता है, इस तरह का नहीं होना चाहिए। बट जनरली कई बार स्टील वगैरह रोलिंग के थ्रू बनाए जाते रहते हैं तो ये दोष आ जाता है उसमें।
66 नंबर क्वेश्चन है, what the name of die stock. इस डाई स्टॉक का नाम क्या है? Screw die stock, quick cut die stock, button pattern die stock या ratchet type pipe die stock. तो ये आपका क्या है? रैचेट टाइप डाई स्टॉक है। आंसर आपका यहाँ पे डी जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन, थोड़ा सा आपको ये छोटा दिख रहा होगा, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। क्वेश्चन है यहाँ पे, what the formula use to calculate blank size of round rod before cutting external thread. यहाँ कह रहा है बाहरी चूड़ी को काटने से पहले जो गोल छड़ का खाली आकार है उसकी गणना हम कैसे करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे इसका फार्मूला होता है आपका option number A, blank size equal to thread size minus point one percent pitch of the thread. मतलब जो चूड़ी का आकार हो, ठीक है, जो आपको दिया गया हो, उसमें से पॉइंट वन परसेंट थ्रेड पिच जो है उसको आप घटा देंगे तो आपको ब्लैंक साइज जो है वो कैलकुलेट होके मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, what the formula to calculate tap drill size. Tap drill के आकार की गणना करने का सूत्र क्या है? तो टैप ड्रिल के आकार की गणना करने का सूत्र होता है minor dia equal to major dia minus two into depth, यानी जो गहराई है। ठीक है, माइनर डायमीटर बराबर क्या होता है? मेजर डायमीटर माइनस दो गुणे जो थ्रेड की आपकी डेप्थ है वो। ठीक है, ये आपका यहाँ पे कैलकुलेशन करके फार्मूला निकलता है। अगला क्वेश्चन है, what the type of elbow. ये एल्बो किस तरह की है? तो देखिए एल्बो आपकी क्या होती है, कहीं भी पाइप में आपको कोई एंगल देना होता है, 90 डिग्री एल्बो भी आती है एंड 45 डिग्री भी आती है। ठीक है, तो यहाँ पे कैसी एल्बो है? ये आपकी 45 डिग्री एल्बो है। ठीक है, राइट आंसर क्या हो गया आपका? 45 डिग्री एल्बो। नेक्स्ट है question, what is use to close the pipeline that has an external thread. देखिए ध्यान दीजिए, क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक पाइपलाइन है जिसमें बाहरी चूड़ी बनी हुई है, ठीक है, तो इसे बंद करने के लिए, इसे क्लोज करने के लिए हम क्या यूज़ करेंगे? तो ऑब्वियस सी बात, हम कोई ऐसी चीज़ यूज़ करेंगे जिसमें इंटरनल थ्रेड बनी हो, और इंटरनल थ्रेड आपकी बनी होती है कैप में। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? कैप। निमी पीडीएफ में आपको इसका आंसर प्लग मिलेगा, जबकि प्लग उसके लिए होता है जहाँ पे इंटरनल थ्रेड हो। मान लीजिए आपकी पाइप है, यहाँ पे ऐसा थ्रेड बना है, तो इसमें हम लोग प्लग लगाते हैं जिसमें एक्सटर्नल थ्रेड बना होता है और ये इसके अंदर आके टाइट हो जाता है। ठीक है, तो प्लग कहाँ होगा? जहाँ इंटरनल थ्रेड हो पाइप में, और कैप कहाँ पे होगा? जहाँ एक्सटर्नल थ्रेड हो पाइप में। ठीक, कुछ फिगर्स आपको हम दिखा देते हैं। ये आपके हैं कैप्स, ठीक है, ये एक्सटर्नल थ्रेड वाले पाइप में लग जाएंगे। ये आपके हैं प्लग जो आपके इंटरनल थ्रेड वाले पाइप में लगेंगे। अगला क्वेश्चन है, which type of fitting used for easy to dismantle and repair. किस प्रकार की फिटिंग का प्रयोग आसानी से विघटित और मरम्मत करने के लिए किया जाता है? निप्पल का, कपलिंग का, यूनियन का या रिड्यूसर का। तो ध्यान दीजिए, जो यूनियन फिटिंग होती है इसे हम आसानी से मरम्मत करने के लिए डिसमेंटल और असेंबल दोबारा कर सकते हैं, इसलिए इसका काफ़ी ज़्यादा प्रयोग भी किया जाता है।
बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, what material use to manufacture AC pipes. AC मतलब होता है asbestos cement. Asbestos cement pipe बनाने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? एस्बेस्टस फाइबर, क्ले और लाइम का, asbestos fibre, Portland cement and silica का, asbestos fibre, lime and cement का, या asbestos fibre, silica and lime का। तो राइट आंसर आपका एस्बेस्टस फाइबर, पोर्टलैंड सीमेंट और सिलिका का प्रयोग करके हम एसी पाइप यानी एस्बेस्टस सीमेंट पाइप बनाते हैं। इस तरह की पाइपलाइंस आपने देखी होगी जो सीवर लाइन वगैरह में यूज की जाती हैं। क्वेश्चन नंबर 73 है, which material use to join C I pipes. C I मतलब कास्ट आयरन पाइप्स को जोड़ने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? तो कास्ट आयरन पाइप्स को जोड़ने के लिए हम पिग लेड, ठीक है, पिग लेड का यूज़ करते हैं। इसे कई बार सिक्का भी कहते हैं। इसका प्रयोग करते हैं कास्ट आयरन पाइप्स को जोड़ने में, जहाँ ज्वाइंट होता है वहाँ इसे पिघला के भरा जाता है। ठीक है, राइट आंसर क्या हो गया? Option number A, pig lead का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what the length of pipe projection required from the vice while threading GI pipe. यहाँ कह रहा है जीआई पाइप में थ्रेड काटते समय वाइस से पाइप प्रक्षेपण की लंबाई कितनी होनी चाहिए? तो एक सौ सौ से एक सौ पच्चीस एम एम होनी चाहिए, एक सौ पच्चीस से एक सौ पचास, एक सौ पचास से दो सौ या एक सौ पचास से ढाई सौ। तो राइट आंसर आपका एक सौ पचास से ढाई सौ एम एम वहाँ पे प्रोजेक्शन होना चाहिए वाइस से पाइपलाइन का। क्वेश्चन नंबर 75 है, यहाँ पे हमने आपके लिए इस बार बोनस क्वेश्चन नहीं रखा है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 75 है यहाँ पे, what the advantage of cast iron pipes. Cast iron pipe का यहाँ पे फ़ायदा बताना है क्या है? Less corrosion, rarely available, costly या क्रैक इजली, यानी आसानी से क्रैक हो जाता है, महंगा है, कम उपलब्ध है या कम जंग। तो कास्ट आयरन पाइप है ना, कोरोजन कम लगता है, जंग कम लगता है, ये इसका सबसे बड़ा एडवांटेज होता है। तो ये आपका यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा। बाकी के जो क्वेश्चन अगले पार्ट में हम लोग करेंगे। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर आपने किया होगा, नहीं किया तो कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। यहाँ पे आपको अभी पढ़ाई के साथ साथ आने वाले टाइम में जॉब, अप्रेंटिसशिप की अपडेट, उनके फॉर्म भरने के वीडियोज, उनके रिजल्ट्स, सारी चीज़ें यहाँ पे आपको हमेशा मिलती रहेंगी। थैंक यू वेरी मच, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगले अपडेट के साथ अगले वीडियो में।